फ्रेंड्स, upi pin set करने के लिए आपके पास एक ATM कार्ड होना ज़रूरी है। ये वही ATM कार्ड जिस ATM कार्ड से आप upi pin क्रिएट किया है या क्रिएट करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपने upi pin भूल गए हो या upi pin सेट करना चाहते हो तो सेम तरीके से आप upi pin को सेट कर सकते हैं। आप किसी भी upi ऐप पे जाके सेट कर सकते हैं। तो मैं google pay एप्लीकेशन ओपन किया हूँ। google pay ओपन हो गया। अब यहाँ पर ऊपर में देखिए एक लोगो दिखाई दे रहा है, यहाँ क्लिक करना होगा। यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट शो कर रहा है। अगर आपने बैंक अकाउंट सेट नहीं किया तो आप यहाँ क्लिक करके अब नीचे यहाँ पर देखिए ऐड बैंक अकाउंट शो कर रहा है। अब यहाँ से नई बैंक अकाउंट यहाँ सेट कर सकते हैं। तो मैं, मेरा यहाँ पहले से यहाँ पर सेट है तो मैं यहाँ क्लिक कर दिया और यहाँ पर नीचे देखिए फॉरगेट upi pin यहाँ क्लिक कर दिया। अगर आपने upi pin भूल गया या सेट करना चाहते हैं तो आप सेम तरीके से आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए मेरा जो ATM कार्ड है, ATM कार्ड का जो लास्ट सिक्स डिजिट है यह इंटर करना होगा। आप जो बैंक के ATM कार्ड के साथ लिंक करना चाहते हैं उसी बैंक की ATM कार्ड को यहाँ पर आपके साथ में रहना चाहिए। तो देखिए मेरे पास Paytm पेमेंट बैंक का ATM कार्ड है, तो यहाँ पर Paytm payment bank ATM card का जो लास्ट सिक्स डिजिट है, सिक्स डिजिट आपके आंखों के सामने ही इंटर करूँगा और एक्सपायरी डेट यहाँ पर देके यहाँ क्लिक कर देना होगा। अब यहाँ पर एक ओटीपी आएगी। ओटीपी जिस आ, Mobile number के साथ ATM लिंक है उसी Mobile number पे ओटीपी आएगी। तो मेरा Mobile number यहाँ पर इंटर है तो यहाँ पर ओटीपी आ गई है। अब मैं यहाँ पर देखिए सेट upi pin पे क्लिक करूँगा। अब मैं यहाँ पर four digit upi pin set करूँगा। अगर आपकी किसी दूसरे बैंक का ATM है तो यहाँ पर सिक्स डिजिट भी मांग सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर फोर डिजिट मांग रहा है और फोर डिजिट मैं इंटर कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर नीचे टिक मार्क देके री एंटर upi pin सेट करना होगा। अब वही पिन फिर से देके कॉन्फर्म करूँगा। उसके बाद फिर से टिक मार्क देना होगा और लोडिंग हो रहा है। लोडिंग के लिए आपको वेट करना होगा। देखिए upi pin अपलोडेड शो कर रहा है, ऊपर सक्सेसफुल मैसेज भी आ गई है। फ्रेंड्स, ATM कार्ड लेके आप किसी भी ऐप पे ये काम कर सकते हैं, जैसे phonepe, google pay, Paytm, Amazon पे, बहुत सारे जहाँ पर upi एक्टिव है वहीं पर जा, जाके आप upi pin को सेट कर सकते हैं। आपका जो upi pin, नया वाला जो upi pin होगा वो सब ऐप में जो upi pin है सबका एक जैसा होगा। फ्रेंड्स, इसी तरह से आप किसी भी ऐप पे जाके upi pin को सेट या रीसेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको समझ आया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। धन्यवाद।